हेलो एवरीवन, आज है 17 अगस्त और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Punjab National Bank के बारे में। देखिए, Punjab National Bank का शेयर अगर देखो तो आज तेज़ी दिखाता हुआ नजर आया है। आज शुरुआती दौर में एक बहुत अच्छी तेज़ी आई थी, यहाँ पर काफ़ी बड़ी रफ्तार पकड़ी थी, लेकिन अभी अगर हम देखें तो गिरावट चल रही है। लेकिन फिर भी एक से डेढ़ परसेंट की तेज़ी Punjab National Bank दिखा रहा है, वो भी ऐसे टाइम में जहां सेंसेक्स अगर देखें तो आज 400 से 450 अंक की गिरावट पर बैठा हुआ है। ऐसे में भी पीएसयूज जो शेयर्स है वो बहुत ज़्यादा दमखम दिखा रहे हैं। बातचीत करेंगे स्पेसिफिकली इस वीडियो में Punjab National Bank के बारे में कि सिक्सटी टू रुपीज़ का शेयर है, मौके बन रहे हैं कि नहीं, बनेंगे कहाँ पर बनेंगे। देखिए, वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो सिक्सटी टू रुपीज़ का शेयर मॉर्निंग में अच्छी तेज़ी थी, लेकिन बाद में करेक्शन देखने को मिल रहा है। पिछले एक महीने में अगर हम देखें तो जहां था वहीं पर है, और इस बीच थोड़ी बहुत गिरावट बनी, साठ रुपये के नीचे गया, लेकिन फ़ौरन तेज़ी आ गई। और देखा जाए ना तो अभी एक सेक्टर है जो चर्चा में है, जो चल रहा है, सिर्फ चल नहीं रहा, दौड़ रहा है, वो है पीएसयू सेक्टर। पीएसयूज में बहुत बड़ी तेज़ी है, चाहे वो बैंकिंग से जुड़े हुआ हो या फिर भैया डिफेंस से जुड़ा हुआ हो या फिर किसी भी तरीके से रेलवे से भी जुड़ा हुआ हो, शानदार तेज़ी है अभी पीएसयूज में। जबकि आज अगर हम देखें तो भैया बाजार में गिरावट है। आज 400 अंक से भी ज़्यादा की गिरावट हमें सेंसेक्स में देखने को मिल रही है, लेकिन पीएसयूज में अगर देखोगे तो भैया बेहतरीन तेज़ी चल रही है, अभी भी गिरावट नहीं है, गिरने को तैयार नहीं है। पार्लियामेंट में जब से भैया मोदी जी ने भाषण दिया था, उसमें जब कहा था कि पैसा लगाना है तो भैया पीएसयूज पर लगा दो, तब से भैया चीज़ें पलट रही है यहाँ पर। और देखा जाए तो पिछले कुछ टाइम में पीएसयूज ने अच्छा परफॉर्म भी किया है। अगर स्पेसिफिकली मैं पब्लिक सेक्टर बैंक की ही बात करूं, चाहे हम Punjab National Bank की बात करें, बैंक ऑफ महाराष्ट्र की बात करें, यूनियन बैंक ऑफ इंडिया की बात करें, बैंक ऑफ बड़ौदा की बात करें, भैया शानदार तेज़ी आई है। और इतना ही नहीं, इनके रेवेन्यू, इनके प्रॉफिट में भी बहुत बड़ा जंप हमने देखा है और दोबारा से डिविडेंड पे आउट करना भी शुरू हुआ है यहाँ पर। अगर Punjab National Bank में पिछले एक साल की अगर हम बात करें तो इक्यासी परसेंट का जंप है। इससे पहले भी अगर आप देखोगे तो तीस रुपये का शेयर था, बड़ी रफ्तार बनी, साठ रुपये पर गया, फिर लंबे समय तक करेक्शन चला, लेकिन दोबारा जब भागना शुरू किया तो अच्छी तेज़ी है। अभी दोबारा साठ रुपये के आसपास पहुंच चुका है। यहाँ पर ये अटक रहा है क्योंकि पहले यहाँ पर एक रेजिस्टेंस हुआ करता ज़रूर था जहाँ से ये गिरा था, यहाँ पर ये अटका है, लेकिन फिर भी मुझे लगता है कि बाय ऑन डिप्स की स्ट्रेटेजी अप्लाई करी जा सकती है क्योंकि बैंक खराब नहीं है। फंडामेंटल्स अगर आप देखो तो बेहतर हो रहे हैं, प्रॉफिट्स अगर आप देखो तो बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं। इतना ही नहीं, दोबारा से डिविडेंड पे आउट भी शुरू हो चुका है इन बैंक्स में। अगर Punjab National Bank के बारे में अगर हम बात करने जाए तो मार्केट कैप इनका 68,000 करोड़ से भी ज़्यादा का है। हालांकि पी रेशियो अब महंगा हो चुका है, साढ़े पंद्रह का है, जो कि एवरेज इंडस्ट्री से अब थोड़ा सा ज़्यादा बढ़ चुका है। अगर यहाँ से हल्का फुल्का भी करेक्शन आता है, साठ रुपये के नीचे शेयर जाता है, वहाँ से ये अट्रैक्टिव बन जाएगा। अगर पाँच छः परसेंट का करेक्शन भी अगर Punjab National Bank में देखने को मिल जाता है, यहाँ से अट्रैक्टिव बनेगा। लेकिन हाँ, इसका मतलब ये नहीं कि बॉटम बन चुका है, ठीक है। यहाँ पर बाय ऑन डिप्स की स्ट्रेटजी ही अप्लाई करी जा सकती है, क्योंकि बॉटम कहाँ बनेगा ये कोई नहीं जानता, लेकिन लॉन्ग टर्म में पोटेंशियल ज़रूर है कि दोबारा से तेज़ी दिखाएगा ज़रूर ये। यहाँ पर अगर आप डिविडेंड की भी बात करो तो देखो इन्होंने पे करना शुरू कर दिया है। इससे पहले 2015 में पे किया था, 16, 17, 18, 19, 20, 21 तक इन्होंने डिविडेंड पे आउट नहीं किया था क्योंकि प्रॉफिट उतने ज़्यादा थे नहीं, लेकिन अब प्रॉफिट शुरू हो चुका है और अच्छा प्रॉफिट कमा रहा है ये सारे बैंक्स। और यहाँ पर यही वजह है कि पिछले साल से 64 पैसा पर शेयर का डिविडेंड पे आउट हुआ था, इस बार 65 पैसा पर शेयर का डिविडेंड पे आउट हुआ है। और अगर आने वाले दौर में शेयर की कीमतें बढ़ेगी, इनके प्रॉफिट्स बढ़ते नज़र आएंगे, तो ये जो पैंसठ पैसे का डिविडेंड है, मुझे हैरानी नहीं होगी कि एक डेढ़ रुपये का भी डिविडेंड पे आउट शुरू हो जाएगा बहुत जल्दी यहाँ पर। और हो सकता है, क्योंकि अगर आप इनके नंबर्स देखोगे तो वो सीधा इंडिकेट कर रहे हैं कि 1700 करोड़ से भी ज़्यादा का इनका प्रॉफिट था मार्च क्वार्टर में। अभी लास्ट जून में 1200 करोड़ का हुआ है, जो कि अच्छा प्रॉफिट है, क्योंकि इससे पहले 300 साढ़े तीन सौ करोड़ के आसपास के प्रॉफिट थे क्वार्टरली। तो पिछले दो क्वार्टर में अगर आप देखोगे तो अच्छे प्रॉफिट नज़र आए हैं। और देखो गवर्नमेंट कंपनी जो होती है ना, अगर वो अच्छा पैसा छाप रही है तो बहुत बड़ा डिविडेंड भी पे आउट कर देगी। रीज़न क्या है कि गवर्नमेंट यहाँ पर प्रमोटर होते हैं, तो ज़्यादातर जो पैसा होता है डिविडेंड का वो सरकारी तिजोरी में ही जाता है। और अच्छी बात है कि इनके इनकम, इनके रेवेन्यू कह लो, तो वो लगातार बढ़ रहे हैं। 21 से तेईस हज़ार करोड़ हुए, फिर छब्बीस हज़ार करोड़ हुए, फिर अट्ठाईस हज़ार करोड़ हुए, फिर उनतीस हज़ार करोड़ हुए। तो अच्छे खासे जंप हम कह रहे हैं कि देखने को मिल रहा है। अगर बात करी जाए यहाँ पर शेयर होल्डिंग की, तो यहाँ पर प्रमोटर जो है वो गवर्नमेंट है और उनके पास होल्डिंग है 73.15% की, एक भी शेयर गिरवी नहीं है, अच्छी बात है। पब्लिक के पास 11.58% की होल्डिंग है, एफ आई के पास 1.82% की होल्डिंग है, डी आई बड़ी क्वांटिटी में है 13.45% है, जिनमें से म्यूचुअल फंड्स 4.68% की होल्डिंग है। म्यूचुअल फंड ने पिछले चार क्वार्टर में लगातार बाइंग करी है, शॉपिंग करी है, म्यूचुअल फंड्स ने लगातार खरीदारी करी है। अब देखिए पिछले साल तक 2.73% की होल्डिंग थी, अब वो 4.68 पर आ चुकी है। इंश्योरेंस कंपनी के पास भी 8.72% की होल्डिंग देखने को मिली है। एल आई सी बहुत बड़ा इन्वेस्टर है यहाँ पर, ये आप कह सकते हो। और देखो यार एल आई सी ना डिविडेंड के थ्रू बहुत ज़्यादा पैसा कमाता भी है, ठीक है। और जहाँ तक बात करी जाए Punjab National Bank की, तो डेफिनेटली ख़राब बैंक नहीं है। बीच में जब नीरव मोदी वाला कांड हुआ था तब इनकी रेपुटेशन मिट्टी में मिल गई थी, लेकिन उसके बाद अगर आप देखोगे तो धीरे धीरे ही सही, लेकिन इन्होंने अच्छे से पिकड अप किया ज़रूर है।
अभी अगर आप देखोगे तो इनका जो एनपीए है वहाँ पर सुधार, असेट्स क्वालिटी इनकी इंप्रूव हो रही है, जो कि अच्छी बात है, जो कि पहले बहुत ज़्यादा ख़राब थी। लेकिन अभी भी अगर आप देखो तो पीएसयूज़ में सबसे ख़राब असेट्स क्वालिटी में अभी भी इसका नाम आता ज़रूर है, लेकिन फिर भी धीरे धीरे मैं मान के चल रहा हूँ कि धीरे धीरे वहाँ पर आपको इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगा और चीज़ें बेहतर होती नज़र आ सकती है इस बैंक के लिए, क्योंकि हर क्वार्टर में अगर आप देखोगे तो असेट्स क्वालिटी में अच्छा खासा इंप्रूवमेंट इसने दिखाया ज़रूर है। देखिए Punjab National Bank देखा जाए तो कोई ख़राब बैंक अब नहीं है, पहले हुआ करता था, अब नहीं है, और उम्मीद करते हैं कि आगे और अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिले। और देखो पीएसयूज़ में ना एक तेज़ी चली है। अगर सस्ते वैल्यूएशन की बात करें तो पीएसयूज में भी बैंक ऑफ महाराष्ट्र एक सस्ते वैल्यूएशन के ऊपर लग रहा है, लेकिन फिर भी यहाँ पर भी अगेन मैं कहूँगा बाय ऑन डिप्स की स्ट्रेटजी ही अप्लाई करी जा सकती है। बॉटम बन चुका है कहना जल्दबाजी होगी कहीं पर भी। धीरे धीरे हर 10% की गिरावट पर, चाहे वो Punjab National Bank हो या फिर चाहे वो बैंक ऑफ महाराष्ट्र हो, मेरे हिसाब से नज़र होनी चाहिए। और हर 10% की गिरावट अगर जब भी यहाँ पर आपको देखने को मिले, समझ लेना कि भैया वो जो है वो मौके बन रहे हैं यहाँ पर। और आपका जो नज़रिया है वो लॉन्ग टर्म का होना चाहिए यहाँ पर, और लॉन्ग टर्म में पोटेंशियल ज़रूर है। और आने वाले दौर में देखो बैंकिंग सेक्टर ऐसा सेक्टर रहेगा कि जो और ज़्यादा ग्रो करता नज़र आ सकता है, और लेंडिंग डेफिनेटली बढ़ने वाली है, इन सब की कम नहीं होगी। भले ही इंटरेस्ट रेट भले अभी काफ़ी हद तक बढ़ चुके हैं, लेकिन धीरे धीरे मुझे लगता है कि इंटरेस्ट रेट अगर एक दो क्वार्टर में आरबीआई ने अगर घटाया तब वापस से डिमांड एक बड़े पिकअप की तरफ भी जा सकती है। तो यहाँ पर मैं यही कहूँगा आपसे कि बैंकिंग सेक्टर पर नज़र होनी चाहिए, जो छोटे बैंक्स है वहाँ पर भी नज़र होनी चाहिए। और जो पीएसयूज़ है उसमें मुझे लगता है कि जो पोटेंशियल यहाँ से नज़र आता है वो बैंक ऑफ महाराष्ट्र में नज़र आता है, इसके अलावा Punjab National Bank में नज़र आता है, बैंक ऑफ बड़ौदा भी है डेफिनेटली, वो भी काफ़ी बेहतरीन है, वहाँ पर भी नज़र होनी चाहिए। लेकिन अगेन मैं कहूँगा कि किसी एक प्राइस पे बहुत सारे शेयर्स मत खरीदना, बाय ऑन डिप्स की स्ट्रेटजी हर टेन परसेंट की गिरावट पर अप्लाई करी जा सकती है। ये मेरा ओपिनियन है, बाकी मर्जी आपकी है। इसके अलावा एनालिसिस के लिए जिस पोर्टल का मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ Trade Brains, अगर आप भी इसको यूज़ करना चाहते हैं तो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और अगर आप मेरा Coupon Code H S A twenty का इस्तेमाल करोगे तो आपको ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट भी मिल जाएगा। कई सारे बेहतरीन फीचर्स हैं जिनमें से एक है कि जो बड़े-बड़े इन्वेस्टर्स हैं ना, उनका पोर्टफोलियो आप ट्रैक कर सकते हो कि क्या खरीद रहे हैं, क्या बेच रहे हैं। और कई बार इनके पोर्टफोलियो में आपको पेनी स्टॉक्स भी मिलेंगे, ऐसे शेयर्स मिलेंगे जिसका नाम तक आपने सुना नहीं होगा। तो देर किस बात की है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, Coupon Code का फायदा उठाना भूलिएगा मत। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा, पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो, चैनल पर अगर पहली बार है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Punjab National Bank के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। इसके अलावा कौन सा सरकारी बैंक आपने खरीद के रखा है या फिर आप चाहते हैं कि मैं उसके ऊपर भी एक डिटेल वीडियो बनाऊं तो उसका भी नाम लिखिएगा। जितनी ज़्यादा कमेंट आएगी उतना जल्दी वीडियो आएगा। Thank you.